हाई फ्रेंद्स वेलकम टो शिल्पास कीचन आज हम बनाने वाले हैं टेसी और हल्दी रेसिपी वह है खजूर लड्डू बहुत ही जटपर्द बनने वाली रेसिपी और थंडी में आप ज़रूरी से ट्राइ किजेगा तो चलिए रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आपन तीन चमश देसी घी आप चाहे तो अंसॉल्टेड बटर भी यूज कर सकते हैं घी को हम अच्छे से मेल्ट होने देंगे देखिए हमारा घी मेल्ट हो चुका है अब हम इसमें ड्राइफ फूर्साइड करेंगे यह बदाम 50 ग्राम बारिक कटा हुआ अगला इंगरिटेंट अगला इंगरिटेंट है काजू 50 ग्राम बारिक कटा हुआ यहां पर मैंने लिया है पिस्ता यहां मैंने 15-20 पिस्ता जो है इने पिस्ते को काट लिया है बारिक सम जो है अभी जो ट्राइफ फूर्स को रोस्ट करने वाले हैं अब चाहे तो अपने आप्शन के अनुसार य तक रोस्ट करना है और रोस्टिंग प्रोसेस जो है हमें आपको टिप आप दरे यह है कि सिम रखकर ही हमें पूरा प्रसेस पूरा करना है तो अच्छे से रोस्ट हो गए है अब हम अगला इंगरिटेंट आड़ करेंगे यहां मैंने लिया है आधा किलो खजूर सीडलेस ख कर लेते हैं अच्छे से बिलकुल इस तरह से अब अंगला इंगरिणेंट है ग्रेटेट कोकोनट यहां मैंने चार चमच लिया हूआ है आप जाहे तो स्किप कर सकते हैं कोकोनट को अच्छे से मिक्स हो चुका है मैंने जो है काउंटर टॉप पे लेके आई हूँ हमारा मिक मिक्षर तैयार है और ज़्यादा गरम नहीं है देखिए इस तरह से लड्डू बनाने हैं आपको बिल्कुल इस तरह से मिक्षर को जो है ज़्यादा थंडा होने मत दिजेगा अब हम इसे जो है ग्रेटिट कोकोनट में कोट कर लेंगे देखिए कितना टेस्टी और डिलिश् है हमारा खजूर लड्डू देखिए आप जो है इसे इजीली बना सकते हैं इसमें मैंने जो है विल्कुल भी आप देखा कि शकर नहीं डाला है तो आपको अच्छे से कोट करके सारे लड्डू इसी तरह से तयार कर लेते हैं तैयार है हमारे खजूर लड्डू टेस्टी बाइट साइज लड्डू है विंटर में अब जरूर ट्राई कीजेगा और अपने जो है एक्सपेरियंस कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलेगा अपको मेरा वीडियो पसंद आया पसंद आया तो लाइक शेर सब्सक्राइब करना ना भूलेगा तो फ्रेंस जरूर ट्र बाइब की बाइब